Astrazeneca और Oxford यूनिवर्सिटी और serum institute of India Bharat का मिलकर कोरोना की वैक्सीन बना रहे थे और उन्होंने इमरजेंसी अप्रूवल के लिए अप्लाई किया था यूके में और अप्रूवल मिल चुका है, इमरजेंसी अप्रूवल ये मिल चुका है। मेरे साथ श्रेया है। श्रेया, इसका इंतज़ार बहुत लंबे वक्त से हो रहा था क्योंकि यूके में दो वैक्सीन्स मॉडर्ना की और फाइजर की अप्रूव हो हाँ।
बिल्कुल, लोगों को लगना शुरू हो चुकी थी। आपको बता दें कि ये ब्रिटेन के लिए देसी वैक्सीन होगी क्योंकि वहीं पर ये बनी हुई है। Oxford यूनिवर्सिटी के विशेषज्ञों ने, वैज्ञानिकों ने AstraZeneca के साथ इसे मिलकर बनाया था। इसका प्रोडक्शन भारत में होगा, जो कि भारत ही नहीं बल्कि विश्व की सबसे बड़ी pharmaceutical company Serum Institute of India बना रही है।
जी।
सबसे खास बात यह है कि ब्रिटेन की जो नियामक संस्थाओं ने इसे इमरजेंसी अप्रूवल ब्रिटेन में लगाने के लिए दे दिया है और भारत के लिए ये आशा की किरण इसलिए है क्योंकि भारत की नियामक संस्थाओं ने ये खास तौर पर sii को बोला था कि अगर ब्रिटेन में इसे इमरजेंसी अप्रूवल मिल जाता है तो यहाँ पर भी इसे अप्रूव होने में लेट नहीं होगा।
जी जी बिल्कुल। इसमें एम एच आर ए जो ब्रिटेन की रेगुलेटरी एजेंसी है उसने डेटा मांगा था और उसके बाद उसने इमरजेंसी अप्रूवल दे दिया है। भारत में डी सी जी आई इसके लिए डेटा मांग चुका है और बता रहे हैं कि जल्द ही नए साल के गिफ्ट के रूप में ये covishield भारत में इस नाम से ये वैक्सीन होगी, ये मिल सकती है।
जी बिल्कुल, आपको बता दें कि adar poonawala ने कल ही एक ट्वीट करते हुए लोगों को ये जानकारी दी थी कि नए साल से पहले पहले भारत में covishield को अप्रूवल मिल सकता है, गिफ्ट मिल सकता है नए साल का।
हाँ।
और अब ऐसा लग रहा है कि ब्रिटेन में जहां उसे तीसरी वैक्सीन, क्योंकि ब्रिटेन में नया जो स्ट्रेन पाया गया है उसे वहां पर विनाशकारी स्थितियां होने वाली हैं और हो रही हैं, वहां के विशेषज्ञों ने ऐसा बोला है और इसीलिए यही वजह है कि तीसरी वैक्सीन जो कि वहां की देसी वैक्सीन है उसे अप्रूवल, इमरजेंसी अप्रूवल दे दिया गया है।
हम्म। ब्रिटेन की देसी और भारत के लिए पहली होगी covishield. और सबसे बड़ी बात यह कि covishield ये नए स्ट्रेन पे भी प्रभावी होगी, ये साफ हो चुका है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, वहाँ के वैज्ञानिकों ने ये कह दिया है पहले से ही कि कोरोना अपने कितने भी रूप बदले, अगर 95% के जितने ही वो कोरोना पुराने कोरोना की तरह होगा तो उसे अप्रूवल मिल सकता है। वैक्सीन तमाम काम करेंगी, चाहे वो फाइजर हो, मॉडर्ना हो, कोवैक्सीन हो, covishield हो, या फिर भारत ही नहीं बल्कि 180 इंस्टीट्यूशंस में जो इस वक्त वैक्सीन बन रही हैं या बन चुकी हैं वो कोरोना के अलग अलग स्ट्रेन्स पर काम करेगी।
हम्म। श्रेया, एक चीज़ और हम अपने दर्शकों को बताना चाहेंगे कि यहाँ पर जो नंबर्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा हैं। मतलब सीरम इंस्टीट्यूट ने साफ कहा है कि जो वो वैक्सीन का प्रोडक्शन कर रहा है उसकी आधी भारत के लिए बना रहा है और इस हिसाब से जनवरी फरवरी तक वो पाँच करोड़ वैक्सीन उसके पास तैयार हैं।
हम्म। बिल्कुल। जी, स्वास्थ्य मंत्रालय ने भी ये पहले कह दिया था कि जुलाई 2021 तक 25 करोड़ स्वास्थ्य कर्मियों को, फ्रंटलाइन वर्कर्स को ये वैक्सीन दे दी जाएगी।
हम्म।
इसका मतलब साफ तौर पर ये हुआ कि भारत के साथ जो sii है, यानी कि serum institute of India है, उसकी डील ये पहले से ही हो चुकी है और sii ने ये पहले ही क्लियर करके रखा हुआ था कि प्रोडक्शन में जितनी भी वैक्सीन होंगी उसकी आधी वैक्सीन भारत के लिए होगी, यानी कि covishield की जो वैक्सीन है जिसे ब्रिटेन में अप्रूवल मिला है इमरजेंसी, वो भारत के लिए भी अच्छी खबर है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल, भारत के लिए जो है परदेश से अच्छी खबर आई है। Astrazeneca कंपनी और Oxford यूनिवर्सिटी के साथ मिलकर सीरम इंस्टीट्यूट भारत के ने जो covishield वैक्सीन का प्रोडक्शन किया है, जो बना रहा है, उसको यूके में, ब्रिटेन में अप्रूवल मिल चुका है। अब इंतज़ार सिर्फ भारत के लिए, और बताया जा रहा है कि जल्द ही जल्द ही आप समझ लीजिए कि शुरुआती दिनों में जनवरी के हो सकता है कि तीन या चार तारीख वो हो सकती है।
और ये भी हो सकता है कि न्यू ईयर से पहले पहले भी गिफ्ट मिल जाए, क्योंकि आज तीस हैं, कल इकतीस हैं, और उसके बाद जैसे कि अविचल ने कहा कि बस शुरुआती दिनों में, क्योंकि adar poonawala ये पहले ही कहीं ना कहीं इशारों में कह चुके हैं कि न्यू ईयर का गिफ्ट भारतवासियों को मिल सकता है।
हाँ। हम्म। पहले मिले चाहे बाद में, गिफ्ट बहुत ज़रूरी है ये।
बिल्कुल।
तब तक आप सबसे पहले कोशिश ये करिए कि सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करिए, फेस मास्क लगाइए और इसके अलावा
अपने हाथ बार बार सैनिटाइज करते रहिएगा। न्यूज़ तक आपसे बार बार अपील करता है कि जब तक दवाई नहीं तब तक ढिलाई नहीं।
धन्यवाद।